कहानी की शुरुआत में दिखाते हैं कि अपने थॉर यानी कि chris hemsworth दुश्मनों से बचते बचाते एक ब्रिज पर आगे की तरफ बढ़ रहे हैं। तभी कोई पीछे से उनके कंधे पर गोली मार देता है। वो घायल हो जाते हैं और कार से अपने आप को कवर करके अपने गन की मैगजीन चेंज करते हैं और तभी उन्हें एक विजन आता है। 2 दिन पहले मुंबई में स्कूल की छुट्टी हो गई है। 3 दोस्त एक गाड़ी में बैठे हैं। वो आपस में बात करते हुए एक कैफ़े में जाते हैं। तभी वो अपने दोस्त को फोर्स करते हैं कि एक लड़की उसे देखकर स्माइल पास कर रही है, जाके वो उसे I love you बोल दे, पर वो मना कर देता है और अब वो तीनों वापस घर की तरफ आने लगते हैं। अब वो उस लड़के को उसके घर पर छोड़कर अपने घर चले जाते हैं। लड़का अपने घर की ओर बढ़ता है। तब वो घर के अंदर घुसता है। तभी रणदीप हुड्डा उससे पूछता है कि वो कहाँ पर था। लड़का बोलता है दोस्तों के साथ। रणदीप हुड्डा उसे समझाता है कि तुम्हारे पापा ने बोला है स्कूल से सीधा घर आया करो। लड़का सिर हिलाता है और अपने रूम में जाकर पियानो बजाने लगता है। फिर उसी रात को वो कहीं जाने के लिए जूते पहनता है। तभी उसका फ़ोन बजता है। फ़ोन में एक मैसेज आया होता है जिसका रिप्लाई वो देता है, meet you at the club in 30। Club में वो अपने दोस्तों से मिलता है। तभी उसका दोस्त उससे बोलता है कि ओवी जा और जाके उस लड़की से बात कर। क्लब में वो लड़की भी होती है जो उन्हें सुबह कैफ़े में मिली थी। उसका दोस्त ओवी को एक कोने में ले जाता है और उसे स्मोक करवाता है। तभी वहाँ कुछ पुलिस वाले आते हैं और ओवी के दोस्त को गोली मारकर ओवी को किडनैप कर लेते हैं। Mumbai central jail. Randeep Hooda Pankaj Tripathi से मिलता है। पंकज त्रिपाठी रणदीप हुड्डा से पूछता है कि जब मैंने इतनी सिक्योरिटी दी हुई है तो उसके बच्चे को कैसे उठाया गया। वो बोलता है तो ढाका जाएगा उसके बेटे को वापस लाने। रणदीप हुड्डा बोलता है कि वहाँ उसकी पूरी फौज है ओवी। ओवी को गुस्सा आता है और वो रणदीप हुड्डा को धमकी देता है कि अगर उसे अपने बच्चे का नेक्स्ट बर्थडे सेलिब्रेट करना है तो उसे ढाका जाकर उसके बेटे को वहाँ से लाना होगा। रणदीप हुड्डा अपनी फैमिली से मिलता है और बताता है कि ओवी महाजन के पास अब पैसे नहीं हैं। एनसीबी ने उसके अकाउंट जब्त कर लिए हैं, लेकिन मैंने एक आदमी के बारे में सुना है, मैं उससे बात करता हूँ। The Kimberley, Australia. Chris Hemsworth उठता है, अपनी बियर पीता है, बची हुई बियर अपने दोस्त को पकड़ाता है और पानी में सीधा छलांग लगा देता है। वो पानी के अंदर अपनी सांस बंद करके बैठा होता है। तभी उसे वही विजन आता है। वो गाड़ी में बैठकर अपने घर जाता है और देखता है कि वहाँ उसकी दोस्त उसका इंतज़ार कर रही है। वो उसे बताती है कि हमने एक सुपारी ली है, एक इंडियन लड़के को छुड़ा कर लाना है। माफिया डॉन का बेटा है। दुश्मन गैंगस्टर ने लड़के को ढाका में कैद कर रखा है। वो बोलता है ढाका में तो Gaspar रहता है, लेकिन वो मना कर देती है और वो उसे डेडलाइन बताती है और साथ ही ढाका के गैंगस्टर के बारे में भी। chris hemsworth बोलता है कोई नहीं, काम हो जाएगा। उसका नाम क्या है? लड़की बताती है ओवी महाजन।
अगले दिन आउटसाइड ढाका सिटी लिमिट्स में chris hemsworth को बच्चे की डिटेल्स मिलती है। उसकी टीम उसे बताती है कि Ovi Mahajan Ovi Mahajan senior का बेटा है, वो अभी जेल में है, इसलिए ये काम उन्हें मिला है। वो उनसे पूछता है कि किडनैपर कौन है। उसकी टीम बताती है आमिर आसिफ, ढाका का सबसे बड़ा गैंगस्टर और ओवी का सबसे पुराना दुश्मन। टीम उसे लोकेशन के बारे में समझाती है। chris hemsworth किडनैपर से कांटेक्ट करता है और किडनैपर से मिलने जाता है। किडनैपर उसे अपने अड्डे पर लाते हैं और बच्चे को दिखाते हैं और साथ ही उससे कहते हैं कि पैसा लाओ और बच्चा ले जाओ। जब वो chris hemsworth को वापस ले जा रहे होते हैं तभी क्रिस की टीम का एक स्नाइपर उसके एक आदमी को मार देता है और दूसरे आदमी को क्रिस मार देता है। वो वापस किडनैपर के अड्डे पर जाता है और उन सबको मारकर बच्चे को वहां से निकालकर एक सेफ पॉइंट पर ले आता है। अब बच्चा थोड़ा कंफ्यूज हो जाता है, लेकिन क्रिस उसे पानी, कुछ कपड़े और खाने के लिए सामान देता है और साथ ही खुद भी अपने कपड़े बदलता है। वो अपनी टीम को अपनी और उस बच्चे की लोकेशन और इन्फॉर्मेशन देता है और बोलता है कि अब वो extraction के लिए तैयार है। यहाँ टीम अपने बॉस को बताती है कि बोट तैयार है, रैक और लड़का निकल सकते हैं। रैक लड़के को लेकर बोट की तरफ बढ़ता है। दूसरी तरफ आसिफ उस बच्चे जिसने रैक को देखा था उसे बोलता है कि जा उसे ढूंढ और मार दे। वहीं दूसरी तरफ रैक और ओवी आगे बढ़ते हैं, लेकिन तभी कोई बोट पर रैक की टीम के सारे आदमियों को मार देता है। रैक को इस बात की खबर मिलती है, वो रुक जाता है। तभी रैक को एक स्नाइपर दिखता है और वो बच्चे के साथ वहां से भागने लगता है। तभी वो स्नाइपर उन पर गोली चलाता है और अपना मास्क उतारता है। रैक ओवी को बचा लेता है और एक पत्थर का कवर लेता है। स्नाइपर बोलता है, ओवी मैं हूँ Saju, तुझे घर ले जाने आया हूँ। ओवी उसकी तरफ जाने की कोशिश करता है, लेकिन रैक उसे रोक लेता है और वहाँ पर एक ग्रेनेड फोड़कर ओवी के साथ वापस सेफ पॉइंट पर जाता है। वहाँ से वो गाड़ी में बैठकर आगे की तरफ चलते हैं, लेकिन अब ढाका पुलिस भी उनके पीछे लग जाती है। ओवी रैक से बोलता है कि सैज मेरे डैड के लिए काम करता है, मुझे उससे बात करने दो, लेकिन रैक मना कर देता है और बोलता है कि कुछ गड़बड़ है, हो सकता है Saju तुझे वापस किडनैपर के पास ले जाए। इसके बाद हम एक कार चेजिंग सीन देखते हैं जिसमें Saju ढाका की पुलिस रैक और ओवी का पीछा करती है, लेकिन किसी तरह से वो उनको चकमा देकर एक बिल्डिंग में घुस जाते हैं और यहाँ पर रैक किसी तरह से ओवी को बचा लेता है। लेकिन तभी सेजू वहाँ जाता है और रैक को मारने की कोशिश करता है। दोनों लड़ते लड़ते नीचे गिर जाते हैं। अब दोनों में फिर से लड़ाई शुरू हो जाती है। रैक सेजू को मार ही रहा होता है, लेकिन तभी एक गाड़ी आकर रैक को टक्कर मार देती है और वो दूर गिर पड़ता है। इतने में सेजू ओवी को पकड़कर अपने साथ ले जाने लगता है, लेकिन तभी रैक ट्रक लेकर आता है और सेजू को जोरदार टक्कर मार देता है। रैक ओवी को ट्रक में बैठाता है और वहां से निकल जाता है, लेकिन पुलिस अभी भी उनका पीछा कर रही होती है। यह देखकर रैक ओवी के साथ ट्रक से कूद जाता है और ट्रक का एक्सीडेंट हो जाता है।
जब ये बात आसिफ को पता चलती है तो वो बोलते हैं कि उसे उनकी लाश देखनी है। रैक काफ़ी जख्मी है। वो ओवी के साथ वहाँ से चला जाता है और रात के लिए वो एक फैक्ट्री में छुप जाते हैं। वहाँ ओवी रैक को पट्टी बांधता है। तभी रैक को कॉल आती है। रैक की दोस्त बताती है कि साजूराम हमारा नया दोस्त है, वो पहले स्पेशल फोर्स में था, वो लड़के के बाप के लिए काम करता है। और साथ ही बताती है कि महाजन ने उसे पागल बनाया है, उसने अपना काम तो करा लिया लेकिन अब वो पैसे नहीं देना चाहता। और साथ ही उसे बताती है कि हमारी पूरी टीम मर चुकी है। वो रैक से बोलती है कि अगर वहाँ से निकलना है तो बच्चे को वहीं छोड़ना होगा, लेकिन रैक मना कर देता है। आधी रात को जब वो फैक्ट्री से निकलते हैं तो एक बाइक पर दो बच्चे उन दोनों पर हमला करते हैं। रैक उन बच्चों को बाइक पर से गिरा देता है, लेकिन तभी वो बच्चा जिसने रैक को पहली बार देखा था और आसिफ ने जिससे ये कहा था कि किडनैपर को मार दे, वो वहां जाता है और रैक पर गोलियां चलाने लगता है। रैक उन बच्चों को मारता है। तभी पुलिस वहां जाती है। पुलिस से बचने के लिए वो एक गटर में छुप जाते हैं। वो अपनी टीम को कॉल करता है और बोलता है कि Gaspar पर कॉल करो। तब ओवी रैक से पूछता है कि तुम्हारा नाम टायलर है? रैक बोलता है हाँ, मेरा पूरा नाम टायलर रैक है। थोड़ी देर बाद Gaspar वहाँ आता है और उन दोनों को वहाँ से निकालकर अपने घर ले जाता है। वो वहाँ उन्हें खाना खिलाता है और चला जाता है। फिर रैक और ओवी में बातें होती हैं। रैक ओवी को अपनी फैमिली के बारे में बताता है। वो उसे बताता है कि उसका बेटा 6 साल का था और उसे कैंसर था, वो उसे बचा नहीं पाया और तो और वो अपने बेटे के आखिरी वक्त में उससे मिल भी नहीं पाया। तभी एक आवाज़ आती है। रैक खिड़की में से देखता है तो उसे Gaspar दिखाई देता है। वो दोनों बैठकर शराब पीते हैं। थोड़ी देर बाद Gaspar रैक से बोलता है कि तू ओवी को गोली मार दे, क्योंकि अगर रैक अपने ऑपरेशन में कामयाब भी हुआ तो आसिफ उसे फिर से किडनैप कर लेगा, क्योंकि उसका बाप तो जेल में है। वो उसे बताता है कि आसिफ ने उस बच्चे के लिए उससे 70 करोड़ की डील की है। अब 70 करोड़ के लिए सिर्फ उसे उस बच्चे को मारना है। रैक उसे ऐसा करने से मना करता है। फिर दोनों में लड़ाई होती है। तभी ओवी वहां गन लेकर आ जाता है और Gaspar को शूट कर देता है। रैक सेजू को फोन करता है और हेल्प मांगता है। अगली सुबह वो सेजू से मिलता है और कहता है कि बच्चे को यहाँ से ले जाओ। सेजू रैक को बताता है कि अगर वो ओवी को लेकर इंडिया नहीं पहुंचा तो ओवी सीनियर उसकी फैमिली को मार देगा। रैक सेजू को अपना प्लान बताता है। वो बोलता है कि मैं उनका ध्यान बटा दूंगा, इतने में तुम बच्चे को लेकर वहां से निकल जाना। प्लान के मुताबिक रैक चेक पोस्ट पर सबका ध्यान अपनी तरफ खींच लेता है। इतने में सेजू और ओवी उस चेक पोस्ट को पार कर लेते हैं, लेकिन अगले चेक पोस्ट पर एक मिलिट्री मैन उन्हें रोक देता है। वो उन्हें पहचान लेता है। तभी सेजू सब पर फायरिंग कर देता है और सेजू ओवी को एक बस में छुपा देता है। इतने में एक हेलीकॉप्टर आकर सेजू पर गोलियों की बारिश कर देता है, लेकिन तभी रैक की टीम आती है और उस हेलीकॉप्टर को उड़ा देती है। सेजू रैक को मैसेज भेजता है कि उसे उसकी ज़रूरत है। रैक बोलता है मैं उसी तरफ आ रहा हूँ।
और रैक भी उसी ब्रिज पर आ जाता है, लेकिन तब तक एक स्नाइपर सेजू को शूट कर देता है और रैक की टीम का एक मेंबर उस स्नाइपर को। अब ओवी रैक की टीम के पास पहुंच जाता है, लेकिन रैक को पीछे से वही बच्चा गोली मार देता है जिसको आसिफ ने भेजा था। रैक पानी में गिर जाता है और रैक की टीम बच्चे को हेलीकॉप्टर में लेकर मुंबई की तरफ उड़ जाती है और आसिफ अपने घर से ये सब कुछ देख रहा होता है। 8 महीने बाद ओवी स्विमिंग पूल में जंप लगाने के लिए रेडी है। वहीं दूसरी तरफ आसिफ एक होटल में आया हुआ है। वो होटल के टॉयलेट में जाता है, वहाँ उसे एक लड़की मिलती है जो उसे शूट कर देती है और आसिफ वहीं मर जाता है। वहीं ओवी पानी में जंप मारता है और काफ़ी देर तक पानी के अंदर अपनी सांसों को रोके रखता है, लेकिन जब वो एकदम से ऊपर आता है तो वो देखता है कि उसके साइड में कोई खड़ा है और इस तरह से इस फिल्म का दी एंड हो जाता है। इस फिल्म को आप नेटफ्लिक्स पर देख सकते हैं। 1 घंटे 57 मिनट की इस फिल्म में आपको काफ़ी ज़बरदस्त एक्शन सीन देखने को मिलेंगे। अगर एक्शन सीन की बात करें तो इसी शॉट को लेते हैं। कहने के लिए एक सिंपल शॉट है, लेकिन ये स्पेशल होता है। अब तो आपने देखा कि किस तरह से कैमरामैन ने ये पूरा सीन एक ही शॉट में कवर कर दिया। वहीं अगर कार के अंदर के शॉट की बात करें तो कैमरा उसकी तरफ शिफ्ट होता है जो बातें कर रहा है, जैसे कि ये।
అయితే నన్ను పోలీసుల దగ్గరకు తీసుకెళ్ళు.
పోలీసులు కూడా అదే పనిలో ఉన్నారు. నువ్వు బతకాలంటే నా మాట వినాలి.
इस शॉट को देखकर ये फील आती है कि मानो हम भी इसी स्पॉट पर मौजूद हैं और सब कुछ हमारे सामने हो रहा है। फॉर एग्जाम्पल ये देखिए।
టైలర్, ఇప్పుడు నీ కుడివైపు.
और मैं आपको इस मूवी के एक और शॉट का एग्जाम्पल दूंगा।
నువ్వు దాన్ని దాటేశావు.
Oh fuck shit. Hold on.
और ये शॉट मुझे पर्सनली काफ़ी अच्छा लगा क्योंकि ये कुछ नया था। और साथ ही ये इस मूवी को IMDb पर 7.4 स्टार की रेटिंग मिली है, तो वहीं गूगल पर 90% के लाइक्स। इस फिल्म को डायरेक्ट किया है Sam Hargrave ने, जो कि खुद MCU यानी कि मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स के काफ़ी बड़े स्टंटमैन हैं। और आपको बता दूं कि ये सभी शॉट्स जो अभी मैंने आपको दिखाए वो खुद सैम ने शूट किए हैं, जो कि काफ़ी डेंजरस थे। अगर कास्ट की बात की जाए तो फिल्म में Chris Hemsworth, Rudhraksh Jaiswal, Randeep Hooda, Pankaj Tripathi, Priyanshu Painyuli, David Harbour, Golshifteh Farahani और सूरज रिकमे मुख्य किरदार में हैं। वहीं इस फिल्म का स्क्रीन प्ले लिखा है जो रूसो ने, जो एवेंजर्स इन्फिनिटी वॉर और एवेंजर्स एंड गेम के विजनरी डायरेक्टर भी हैं। इस फिल्म को प्रोड्यूस किया है जो रूसो, एंथनी रूसो और chris hemsworth ने। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना और अगर नहीं आई
మీరు పిల్లలంట్రా.